Photosynthesis के लिए Chlorophyll आवश्यक है, नेसेसरी है। जो photosynthesis होती है उसमें सनलाइट की ज़रूरत होती है, Chlorophyll की ज़रूरत पड़ती है, वाटर की ज़रूरत पड़ती है और कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत पड़ती है। और तब ये सारी चीज़ें जो हैं मिलकर photosynthesis करके बनाती हैं ग्लूकोज, और वो ग्लूकोज जो है कन्वर्ट हो जाता है लीव्स में, स्टार्च में। तो हम जो आज आपको बताने जा रहे हैं कि क्यों Chlorophyll की आवश्यकता पड़ती है इसमें, हम इसके लिए एक एग्जाम्पल लेंगे एक variegated लीफ का। variegated लीफ कौन सी लीफ होती है? variegated लीफ ऐसी लीफ होती है जिसमें Chlorophyll जो है लीफ के पार्ट में पाया जाएगा और पार्ट में नहीं पाया जाएगा, वाइट रहेगा। तो ये कोलियस या क्रोटन की जो है variegated लीफ है, जिसमें ये देखिए Chlorophyll जो है पार्टली पाया जा रहा है और पार्टली लीफ का ये हिस्सा जो है वाइट है। इस वाइट हिस्से में कोई Chlorophyll नहीं पाया जा रहा है। तो हम एक variegated लीफ का एग्जाम्पल इसलिए लेंगे कि इसमें कहीं Chlorophyll है और कहीं Chlorophyll नहीं है। तो हमें आपको ये समझाने में सुविधा होगी कि देखिए जहाँ Chlorophyll है वहाँ photosynthesis हो रही है और जहाँ पर Chlorophyll नहीं है, वाइट है, वहाँ पर photosynthesis नहीं हो रही है। तो सबसे पहले हम क्या कहेंगे, करेंगे कि एक variegated लीफ को लेंगे, एक variegated प्लांट को लेंगे और उस प्लांट को तीन या चार दिन एक डार्क रूम में रख देंगे। पॉटेड प्लांट रहेगा, गमले में लगा हुआ प्लांट रहेगा, उसको एक डार्क रूम में रख दिया जाएगा। इसलिए रखा जाएगा कि जो उसमें स्टार्च बना हुआ है photosynthesis की वजह से, वो स्टार्च तीन चार दिनों के अंदर वो कंज्यूम हो जाएगा। इसके बाद जब वो स्टार्च उसका कंज्यूम हो जाएगा तो उसको कहेंगे कि ये डी स्टार्च्ड हो गया, इसका स्टार्च जो है ख़त्म हो गया। तो फिर ऐसे एक पॉटेड प्लांट की एक लीफ को, प्लांट को तीन चार दिनों तक फिर सनशाइन में रखा जाएगा, धूप में रखा जाएगा, जिससे कि उसमें photosynthesis हो सके। तीन चार दिनों के बाद क्या करेंगे कि उसकी एक लीफ को प्लक कर लेंगे, तोड़ लेंगे, और तोड़ने के बाद इसमें देखिए ये पार्टली Chlorophyll है और पार्टली ये वाइट है। इसको हम क्या करेंगे कि वाटर में बॉयल करेंगे। एक बीकर ले लेंगे, उसमें वाटर डाल के इसको बॉयल करेंगे। बॉयल करने से क्या होगा, इसका Chlorophyll जो है वो उससे निकल जाएगा, निकलने लगेगा। फिर इस लीफ को एक छोटे से बीकर में लेके, एक बड़े बीकर में वाटर लेके उसमें बॉयल करेंगे और छोटे बीकर में जिसमें ये लीफ रखी जाएगी उसमें अल्कोहल भरा होगा। अल्कोहल में डालने से और उसको हॉट जब हम एटमॉस्फेयर प्रोवाइड करेंगे, बॉयल करेंगे, तो उसका Chlorophyll जो है उससे लीफ से निकल जाएगा। फिर उस लीफ को कुछ मिनट के बाद हम उसको हॉट वाटर से वॉश करेंगे ताकि जो कुछ भी Chlorophyll इसके ऊपर लगा हुआ है सब का सब Chlorophyll जो है निकल जाए। अब ये देखिए बिना Chlorophyll की ये है, यहाँ से Chlorophyll रिमूव कर दिया गया है अल्कोहल में बॉयल करके। फिर इस लीफ को जो है इसमें आयोडीन सोल्यूशन को drop by drop white portion में गिराएंगे। जब वाइट पोर्शन में आयोडीन सोल्यूशन डाला जाएगा तो देखिए कि no blue black colour appear, इसमें कोई ब्लू ब्लैक कलर अपीयर नहीं होगा। आप जानते हैं कि स्टार्च को जब आयोडीन सोल्यूशन से ट्रीट किया जाता है, उसके ऊपर पोर किया जाता है, डाला जाता है, तो उस स्टार्च का कलर जो है ब्लू ब्लैक हो जाता है। तो जहाँ पर ये वाइट पैच है लीफ का, वहाँ पर कोई Chlorophyll नहीं है तो कोई कलर नहीं डेवलप करेगा क्योंकि वहाँ photosynthesis हुई नहीं है। लेकिन जहाँ पर ग्रीन कलर था वहाँ पर photosynthesis हुई और photosynthesis के बाद वो स्टार्च के रूप में भोजन आ गया। तो वो स्टार्च जो है आयोडीन सोल्यूशन के साथ देखिए यहाँ पर ये ब्लू ब्लैक कलर में चेंज हो गया। इसका मतलब ये कि photosynthesis के लिए Chlorophyll आवश्यक है, नेसेसरी है।